नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल एस्टोलोजिकल गुरुजी में और हमसे जुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ में ही बिल आइकन को दबाए जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके दोस्तों सब अपनी जरूरतों के हिसाब से गरीब होता है और किसी ने सही कहा है कि पैसा एक ही भासा बोलता है कि अगर तुमने मुझे आज बचा लिया तो आगे चलकर मैं तुम्हें बचा लूँगा और सबसे बड़ी हकीकत आज की जवाने में ये है कि लोग आपके बारे में काम के हैं तभी तक लोग आपको पहचानेंगे क्योंकि याद रहे अक्सर दिया चलने के बाद माचिस की तिली हर कोई फेक देता है और मेरा दद किसी के हसने की वज़ा जरूर बन सकता है लेकिन मेरी हसी किसी के दद की वज़ा नहीं बननी चाहिए और मुझे जिनगी की स दाज तो मुमकिं है मगर नजरिये का नहीं और किसी को अपना बनाओ तो दिल से बनाओ जुबान से नहीं क्योंकि सुई में तागा वही परवीज कर सकता है जिसमें गाठ नहीं होती और कुछ लोग मुझे गलस समझते हैं तो मुझे बुरा नहीं लगता क्योंकि वो चड़ने वाला वेक्ती जुक कर चलता है और उतरने वाला वेक्ती अकड कर चलता है कोई अगर जुक कर चल रहा है तो मतलब उचाई पर जा रहा है और कोई अकड कर चल रहा है तो मतलब नीची आ रहा है अभी मान की ताकत फरिस्तों को भी सैतान बना देती है और नर्मता सधारन विक्ति को भी फरिस्ता बना देती है और बहुत असान है जमीन पर मकान बना लेना दिल में जगा बनाने में चिंगी गुजर जाती है और दोस्तों गलती माफी मांगने से नहीं सुधारने से सही होती है और हाथ की लकीरी सिर्फ सजावट बया करती है किसमत अगर मालुम होती तो मेहनत कौन करता और एक छोटा सतिन का आत्क में चला जाए तो घमन से उनके सिर को जुका देता है और एक छोटी सी चीटी आप की पैर को काट सकती है मगर आप उसके पैर को नहीं काट सकते जिन्द्गी में किसी को छोटा म समझे वे जो कर सकता है सायद आप ना कर पाए और हमारी समस्या का समाधान केवल हमारे पास है दूसरों के पास केवल सुझाओ है और प्रस्तितिया जब विप्रित होती है तो व्यक्ति का प्रभाव और पैसा नहीं सभाव और समंध कामाती है और किसी ने बहुत अच्छी बात कही है कि जिन्गी में कितना भी आगे निकल जाए फिर भी सैक्रों लोगों से पीछे रहेंगे और जिन्गी में कितनी भी पीछे रह जाए फिर भी सैक्रों लोगों से आगे रहेंगे अपनी जगर पर लुप तुठाए आगे पीछे तो दुनिया में चलता रहेगा और हमारे उपलब्दियों में दूसरों का भी योगदान होता है क्योंकि समंदर में भले ही पानी अपार है परंतु सच तो यह है वो नदियों का उधार है और जीवन में कुछ बड़ा मिल जाए तो कभी छोटे को मत भुलना क्य अपनी छोटी सोच और गलत वहवार से हारता है और सचाई की रास्ते पर चलने में फायदा है क्योंकि इस रास्ते पर भीर कम मिलता है और कभी किसी के चेहरे को मत देखो बलकि उसके दिल को देखो क्योंकि अगर सफेद रंग में वफा होती तो नमक जक्मों की दवा होती और तुम पानी जैसे वनो जो अपना रास्ता खुद बनाता है पत्थर जैसे नहीं जो दूसरों का रास्ता भी रोक लेता है और बाज सो ठके की है बहुत मुस्किल नहीं है जिन्गी की सचाई समझना जिस तराजू में दूसरों को तौलती हो उस पर कभी खुद बैट कर द हुस्टू